स्टेडियम की जो रीने, रीनेमिंग हुई है neerajchopra के नाम पर, यह कोई छोटी बात नहीं है। एक तो हम लोगों ने समस्त देशवासियों की तरफ से उनके प्रति एक अपना स्नेह का भाव, प्यार का भाव, सम्मान का भाव यह व्यक्त किया है। वहीं पर रक्षा और खेल के संबंधों को भी यह कार्यक्रम दर्शाता है। रामायण और महाभारत काल में भी खेल के रूप में युद्ध विद्याएं छात्रों के पाठ्यक्रम का हिस्सा हुआ करती थीं, जिससे हम सभी अच्छी तरह परिचित हैं। इंडो, इंडस वैली सिविलाइजेशन में निशानेबाजी, तलवार, भाले और वेट लिफ्टिंग, चेस जैसे भी खेल हुआ करते थे। यदि इंडस वैली सिविलाइजेशन के इतिहास के पन्नों को पलटकर कोई देखे, नालंदा और तक्षशिला में बाकायदा खिलाड़ियों की ट्रेनिंग होती थी। विदेशों से भी लोग नालंदा और तक्षशिला विश्वविद्यालय में खेल की ट्रेनिंग लेने के लिए आया करते थे। जहां हम आज हैं, इसका इतिहास देखिए, यानी महाराष्ट्र के बारे में मैं कहना चाहूंगा, यह खेल ही था जिसने शिवा नामक बच्चे को छत्रपति शिवाजी महाराज बना दिया। और गुरु स्वामी रामदास जी और दादाजी कोंडदेव और माता जीजाबाई ने बचपन से ही खेल खेल में ऐसी शिक्षा दी जिसने छत्रपति महाराज शिवाजी को एक राष्ट्र नायक बना दिया। इसी तरह रानी लक्ष्मीबाई, रानी चेन्नम्मा, दुर्गावती जैसी वीरांगनाओं के जीवन में भी खेल की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। मेरा मानना है कि एक सैनिक में सच्चा खिलाड़ी और सच्चे खिलाड़ी में एक सैनिक हमेशा मौजूद रहता है। भारतीय सेना बखूबी उस परंपरा को आगे बढ़ा रही है। Major Dhyanchand, captain Milkha Singh, colonel Rajyavardhan Singh Rathore और कैप्टन विजय कुमार की चली आ रही परंपरा में अब subedar neeraj chopra ने भी अपना नाम स्वर्णाक्षरों में दर्ज करा दिया है। साथियों, subedar neeraj chopra ने देश को गौरवान्वित किया है। वहीं हमारे अन्य खिलाड़ियों ने अपने प्रदर्शन से समस्त भारतवासियों का दिल जीता है। वह सारे भारतवासी जो या तो भारत में रहते हैं अथवा जो दुनिया के दूसरे देशों में भी भारतवासी रहते हैं, सारे भारतवासियों का उन्होंने दिल जीता है। मैं सूबेदार मेजर <clears throat> Satish के उत्कृष्ट प्रदर्शन की सराहना करना चाहता हूं। तेरह टांके लगने के बावजूद, तेरह टांके लगे थे, लगने के बावजूद अपने क्वार्टर फाइनल बॉक्सिंग में शानदार प्रदर्शन किया। नायब सूबेदार।